आज की वीडियो में हम बात करेंगे 2024 जो आने वाला है और 2024 में आपको कौन से best credit card जो आपके ballot में होने चाहिए वो best credit card क्यों है उसका compare करके बताएंगे इस वीडियो के अंदर कर और आप उस credit card को जब यूज करेंगे तो आपको क्या फाइदा मिलेगा या आपको पता चलेग और फिस महीने में कौन सा credit card alternative तरीके से number one, number two, number three हो जाता है क्योंके दोस्तों आपको पता है कि हमारा देश अलग-अलग मोसम का देश है, वीवी ताओं का देश है, अलग-अलग time पे लोग अलग-अलग activities करते हैं और क्या आपको पता है कि हमारे देश में 78 bank, सार्वजिन 78 bank credit card provide करते हैं, अलग-अलग segment में होता है, अलग-अलग परकार के होते हैं, तो दोस्तों इतने सारे bankों के एक bank का कम से कम 10 से 12 variant के credit card होते हैं, तो आप हिसाब लगा सकते हैं, कि 780 type के credit card हमारे Indian market में activate हैं, मतब लोगों के pocket में हैं, तो हम आपको इस video में ये भी बताएंगे कि भाई, इतने card में से कौन सा best credit card आपके ballot में होना चाहिए, क्यों होना चाहिए, उसकी annual charge को हम रखेंगे compare करने के लिए, उसके reward point और cashback point को रखेंगे, और किस credit card को आप use करें, हम आपको last में ये भी बताएंगे, तो दोस्तों वीडियो को आँ तक देखिएगा, अगर आ point guy का नाम सुनाओगा कि कैसे उसने credit card के reward point से पूरी दुनिया का share किया है, और एक बहुत बढ़ा blogger बन गया है, cable reward point से, तो आप भी बन सकते हैं, वीडियो को अंतक देखिए, अपनी knowledge को बढ़ाईए, मैं हूँ अब्दुल और आप देख रहे हैं तो दोस्तों स्वागत है आपका आज की वीडियो और आज की topic आप लोगों के लिए रखा गया है, desktop credit card जो आपके ballot में होने चाहिए, 2024 में, और क्यों होना चाहिए, ये सारी बात करेंगे, आपको पता है कि credit card क्या होता है, अगर आप beginner है तो आपको ये भी पता होना की credit card क्या होता है, आपको नहीं मालम है, तो आई बटन में जो वीडियो आ रही है, उस वीडियो को जाके देखिए, आई बटन की वीडियो को क्लिक करिए, पूरा हमने एक playlist मना रखा है, इसमें आपको credit card क्या होता है, बैंक आपको credit card क्यों देता है, credit card का फाइदा क्या हो जाएगी और credit card जब आपके ballot में आएगा तो आपको अच्छा ही फाइदा देगा, नुकसान नहीं देगा, अगर आपने एक point को भी miss किया, तो दोस्तो credit card आपके लिए बहुत बढ़ा सिर्दर्द बन सकता है, और वो इतना बढ़ा सिर्दर्द बन सकता है कि आपकी account में कभी पैसे रहेंगे ही नहीं, अगर आप ठीक से credit card नहीं चलाएंगे, तो दोस्तो सबसे पहले तो हम बात करते हैं, दसमे नंबर के credit card की, जो की मतलब आपको reward point देगा, और आपको free मिलेगा, और ये दसमे नंबर पे है, और यह जो credit card है, दोस्तो standard chartered bank का platinum reward credit card है, जिसको PRC बू मिलता है, 150 रुपए खल्च करने पर hotel में, restaurant में और fuel spend पे, fuel spend का मतलब है कि दोस्तो पेट्रोल पंपे आप इस credit card से 150 रुपए खल्च करते हैं, तो आपको 5 reward point मिलता है, और एक point की वहली 25 पैसे होती है, आपको पता है कि बहुत सारे credit card जैसे fuel वाले है, वो fuel के लिए specialist अलग credit card है, जैसे इंडिया का credit card हो, या Axis Bank का, आपने BPSL State Bank of India का सुना होगा, और बहुत सारे credit card ऐसे होते हैं कि आपको fuel पे केवल सार्चार्ज वेवाफ करते, reward point नहीं देते, लेकिन ये credit card आपको 150 रुपए खल्च करने पर fuel spend पे भी पैसा, आपको 5 reward point दे रहा है, और एक report point आपको मिला है, all other spend पे यानि कि आप online shopping कर रहे है, offline shopping कर रहे है, grossly खरीद रहे है, movie ticket book कर रहे है, तो आपको मिलता है, और दोस्तों ये credit card solid percent को भी मिला है, self-employed percent को भी मिला है, इसमें कम से कम age 18 percent होने चाहिए, online अगर इनकी website पे जाके हमने देखा और maximum 62 साल के लोगों को य रहे हैं, अगर sell it percent, self-employed की बात करें तो दोस्तों minimum 18 साल है, और maximum 66 साल age criteria रखा गया है, आपको अगर यह credit card लेना है, तो आपकी income established होनी चाहिए, नहीं कि हर मैंने आपकी salary हो या बिजनसमेन है, तो आपका ITR होना जरूरी है, और दोस्तों credit card जो आपको अगर लेना है, तो वो ये केवल महानगरों में देते हैं, और इनके location बस fix है, ये ग्रामिन चेतरों में नहीं देते हैं, क्या आपको पता है, State Bank of India का SBI सिब्ली से credit card आपको गाउं में भी provide किया जा रहा है, इस credit card के joining और annual fees की बात करें तो दोस्तों इसका zero annual charge जो जो आइनिंग फीस है, और आ अगर आप 30 दिन के अंदर 500 रुपे नहीं खच करते हैं, तो दोस्तों 250 रुपे plus GST की fees लगेगी, तो ये आपको hotel booking, restaurant booking, fuel spend के साथ आपको 5 reward point दे रहा है, ये इस टेंटर चार्टेट का प्लेटर में reward का credit card है, जिसको हमने दसवे नंबर पे रखा है, दोस्तों इसका credit card का ह नहीं मालुम है, पूरी जानकारी, तो आई बटन आ जो आ रहा है, वीडियो का link आप जाकर देख सकते हैं, बात करते हैं, नौवे नंबर के credit card की और इसको हमने जो रखा है, वो इसलिए रखा है, दोस्तों ये भी आपका एक selling individual credit card है, और आपको जो मिलेगा बड़े असान इसक करेडिट कार्ड, आई दोस्तों ये credit card सब लोगों का बनेगा, आपका civil सही है, या आपका civil खराब है, ये credit card आप लोगों का बन जाएगा, और इस credit card का फायदा ये है, दोस्तों कि इस credit card से आप 100% cash withdrawal कर सकती हैं, जी या दोस्तों इस credit card से आप लोग 100% अगर एक लाग का credit card तो एक लाख आप cash withdrawal कर सकते हैं, आप अपने हिसाब से अपने FD का 80% तक का limit ले सकते हैं, आप चोंगे कि भाई मैंने FD का नाम क्यों लिया, तो दोस्तों यह credit card जो है Axis Bank का इंस्टा credit card आपके FD के विहाब पे बनता है और आप 100% तक cash withdrawal कर सकते हैं, और इस credit card से आपको 1% का fuel surcharge जो होता है, All India में wave up होता है, दोस्तों इस credit card के advantage की बात महले तो आपको fuel surcharge wave up मिलता है, flexible credit limit मिलती है, यानि कि आप अपने FD क 80% को आप इसको use कर सकते हैं, 100% तक cash withdrawal कर सकते हैं, जो account मिलेगा, और Axis as loyalty program आपको इस card में मिलता है, जिसमें आप 3 reward point 200 रुपए खच करने पर earn कर सकते हैं, 12 reward point अगर international spend करेंगे 200 रुपए तो आपको मिलेगा, और 100 point मिलता है, आपका online जैसी इस card कर अक्टिवेट करते हैं, तो 100 रुपए 100 और दोस्तों यह credit card सब को मिलता है, चाहे civil ठीक है, चाहे civil खराब है, क्योंकि यह FD के विहाब पर मिलता है, और आप जब इसको apply करते हैं, तो आपका guaranteed approval आता है, ठीक है न, और आप इस credit card से कुछ भी purchasing करेंगे, तो आप उसको EMI में convert कर सकते हैं, तो दोस्तों FD Waste का सबसे best credit card है, Axis Bank का Insta credit card, इसलिए इस card को 9 में नंबर पे रखा है, बहुत सारे लोग कहते हैं कि सर हमारा civil खराब है, हमारा credit card बनेगा की नहीं बनेगा, तो दोस्तों अगर आपको यह credit card बनाना है, तो आपको बात कर लेते हैं, आपके लिए आठवे नंबर के credit card की जो आपको अपने ballot में क्यों रखना चाहिए, और उसका कारण क्या हो सकता है 2024 में, तो दोस्तों आठवे नंबर पे जिस bank का credit card हमने रखा है, दोस्तों वो है IDFC first millennia credit card, जिया दोस्तों IDFC first millennia credit card को हमने आपके लिए आठवे नंबर पे रखा है, IDFC first millennia credit card की बात करें, तो यह best credit card है इंडिया में, यह credit card अपने advantage के लिए बहुत famous है, और इस cards को आप यूज करें, जब आपका card आए जए 90 दिन में, आगर आप 15,000 रुपे खच करते हैं, तो आपको voucher मिलेगा, इसके अलाबा कभी भी यूज करेंगे reward point को, तो आपकी fees नहीं लगेगी, इस credit card की एक और सेस्ता है, मतलब बहुत बड़ी वी सेस्ता बोलने, कि आप इसके delay point पर अन्य credit card के मुकाबले, जिसमें 30-40% का ब्याज लगता है, IDFC credit card का, जो एक credit card है, IDFC first millennia credit, केवल 9-15% का ब्याज लगाता है इस card के लिए आपको कम से कम लेना है, तो 20,000 रुपे की salary होगी, और आपका credit score यहाँ पे 700 से plus होना चाहिए, ठीक है न, और इस credit card में आपको financial flexibility और reward point दोनों की सुभीधा मिल जाती है, तो दोस्तो IDFC first millennia credit card, अगर आपको लेना है, प्लान बना रहे कि मुझे एक card चाहिए, तो इसका review पर रखा है, link है, जाके देखिए, पूरा A to jet बात बता रखा है, और description में दोस्तो IDFC credit card apply करने का link है, आप वहाँ से apply कर सकते हैं, बात कर लेते हैं, साथ में नंबर के credit card की, जो साथ में नंबर पे मैंने रखा है, दोस्तो यह एक fuel category का credit card है, और इसका नाम है दो आपको State Bank of India BPCL auction credit card की बात करे, तो यह best credit card है इंडिया में fuel के लिए, SBA BPCL credit card के साथ आपको required current मिलता है, आप चाहे dining पे खज करें, grocery पे खज करें, किराना पे खज करें, departmental हो गया, movie हो गया, और आपको 2.5 का cash back मिलता है, BPCL के petrol pump पे दोस्तो सबा 6% का आपको advantage मिल जाता ह इस credit card से, State Bank of India BPCL credit card reward point का आप उपयोग कर सकते हैं, और इस credit card से दोस्तो अगर BPCL petrol pump पे credit card को यूज करके खज करते हैं, fuel पे तो आपको 6.25 का advantage मिलता है, इस credit card की थोड़ी सी fees है, लेकिन अगर आप एक milestone को achieve कर लेते हैं दोस्तो तो वो भी fees आपकी वेवफ हो जाती है, त आप जाके देख सकते हैं, तो दोस्तो छटे bank के नमबर पे हमने रखा है, दोस्तो access bank के S credit card, इस credit card को यूज करके domestic airport पे launch access कर सकते हैं, इस excellent credit card को आप जब लेंगे तो आपको Google Pay के माध्यम से UTT पर 5% का cashback मिलता है, ओला सुईगी जमेटो पर 4% का cashback मिलता है, और सभी खरी करते हैं, उस पर 2% का cashback आपको मिलता है, वैसे तो ज़्याद है, तो लोग अपने Android में, Google Pay में credit card को add नहीं करते हैं, लेकिन अगर आप इस credit card को add करके use करेंगे, तो आप सोच सकते हैं, तो access bank as credit card, क्या होता है, कैसे मिलता है, इसकी जानकारी भी आपको होनी चाहिए, तो यह जो link में वीडियो आ रही है, जाकर देखिए, आपको पता चलेगा, दोस्तो बात कर लेते हैं, आप 5 में नंबर पे, 5 में नंबर को दोस्तो हमने रखा है, Amazon Pay ऐसी ऐसी credit card को, जो online segment का बहुत ही अच्छा credit card है, यदि आपका दिल Amazon Pay है, यानि कि Amazon के माध्यम से आप shopping करते हैं, बूक कर बंगवाते हैं, Amazon की activity में आप involved होते हैं, तो ये credit card आपके पास होना चाहिए, दुनिया वर का cashback मिलता है, क्योंकि Amazon पर आपको 5% का cash मिलेगा, और सारी चीज़े दुनिया वर की Amazon पर उपलब्द है, इस credit card का सबसे अच्छा part यह है, कि यह cashback जो देता है, बि विस्तारा signature credit card, तो थोड़ा expensive credit card है, और यहां एक मतलब traveler credit card है, अक्सिप बैंक विस्तारा signature credit card उनके लिए है, जो घुमने फिरने के बहुत सौकीन है, और इसमें आपको milestone के रूप में visa, विस्तारा ticket मिलता है, इस card का सबसे संदार हिस्सा यह है, कि आपको hotel booking पे, हवाई ज grocery या golf के activity में involved होते हैं, तो आप इस credit card से एक high expensive lifestyle को match कर सकते हैं, और यह वैसे भी H&I customer के लिए होता है, Axis Bank का 20 सिगनेचर credit card, दोस्तो आप बात कर लेते हैं, तीसरे नमबर के credit card की, तो दोस्तो तीसरे नमबर पे जिस credit card को हमें रखा है, दोस्तो वो है, AU Finance Bank का LIT credit card, LIT, मत जिन्दगी को आज ही जी लो, इस credit card की दोस्तो कोई fees नहीं है, जी हैं दोस्तो, तब तक आप इस credit card को activate करके, इसमें 10 services आप पर मिलते हैं, उसमें से कोई एक service आप लोग चूज नहीं करते हैं, तब तक यह credit card free है, लेकिन आप जो भी services लेंगे, उसकी fees के हिसाफ से आपको इस review को देखिए, और credit card को लेने की कोशिश करिए, क्योंकि lifetime free के साथ साथ एक तरीके से बहुत सारे advantage देता है, बहुत कम documents पे online approval देके, यह credit card आपको मिल जाता है, तो फड़ावाट, description में लिंगे, अगर लेना है, तो जाके आप महां से apply कर सकते हैं, तो दोस्तों, आप द दो नंबर पे क्यों रखा है, तो दोस्तों, सुईगी करेडिट card आपको बिल्कुल एक तरीके से free में ही मिल जाता है, अगर आप इस करेडिट card को apply करते हैं, online भी apply कर सकते हैं, offline भी apply कर सकते हैं, तो देर किस बात कि यह फड़ावड आपको सुईगी करेडिट card का information collect करना चाहिए हमारे SGFC के playlist में जाकर देख सकते हैं, मोटा मोटी में आपको बता जेता हूँ कि इस credit card में आपको फाइदा क्या मिलने वाला है, दोस्तों इस credit card में आपको तीन बंद का सुईगी का online membership मिल जाता है, 1199 रुपे के आसपास का 10% का cashback मिलता है, सुईगी पे आपको spend क बिल पे यह credit card आपको मिल जाएगा, solid person को भी मिलता है, self-employed को भी मिलता है, तो डने घपाने की बात नहीं, अगर इस credit card की ज़रूर तर नीचे link के जाकर अप्लाई कर सकते हैं, और अगर आपको इसका review चाहिए, तो हमारे SDFC प्ले लिस्ट में जाके इसका review देख सकते हैं, तो जस्तों आगे हम number one credit card के लिए, लेकिन number one को जानने से पहले आपको यह, जो मैंने 9 credit card आपको previously बताए हैं, आप कौन सा credit card यूज कर रहे हैं, और कौन सा नहीं कर रहे हैं, comments में लिखे, हम आपको बताएंगे कि जो आप कर रहे हैं, उसको क्यों आपको upgrade कराना चाहिए, अगर कोई credit card upgrade करवाएंगे, तो आपको क्या फायदा मिल सकता है, आपको किसी भी bank का credit card चाहिए, State Bank of India, HDFC, Indus Bank, Standard Charter, MX का, आप हमारे माध्यम से उस credit card की जानकाड़ी लेके ले सकते हैं, यह जो WhatsApp number आ रहा है, WhatsApp में आईए, हमारी team आपके WhatsApp का इंतजार कर रहे हैं, ताकि save credit card, जी दोस्तों, हर दसमें से एक credit card SBI का ही होता है, सबके ballot में, क्या आपके ballot में है, State Bank of India का यह credit आपको डाइनिंग ग्रोसरी मूवड़ी पे 2.5 cashback का cashback देता है, और मातर 499, 4999 की joining fees में credit card मिल जाता है, और आप 2 महीने में कर लेते हैं, खर्च 2,000 का तो वी बेवफ हो जाता है, पूरे साल में एक लाग का milestone आप अचीव करते हैं, तो दोस्तों कैसे लगी वीडियो, 24 के 10 best credit card की, तो फड़ा वड़ा आप चैनल पे नहे हैं, तो सब्सक्राइब करिए, ऐसी वीडियो देखने के लिए, वीडियो अच्छी लगी, तो लाइक करिए, दोस्तों क करिए, कोई question for mind में आ रहा है, तो दोस्तों comment करना नहीं भूलिएगा, और अगर बनवाना है किसी bank का credit card लेना है, किसी bank का loan, तो जाने का कहीं दूसरी जगनी है, जो number आ रहा है, वाट्सअप का आईए, हम बताएंगे कि कैसे आपको घर बैठे बैठे credit card और loan मिल सकता है, म करिए, हम बताईए, की अफ दोस्तों, तो हाल की आईए, और रहा है, तो किसी जाइए, समय थारी डाई पनोग लेक सुल्या कर देहा है, मुचरैक का आइए, याने की जाए है, रखको अपके लेका एंपको भी स ledविसमा, टाने के बताएंगे, उस्तिताएंगे, याने भी